हेलो फ्रेंट्स, आप सभी का स्वागत हैं अगर आप बार बार मॉबाइल फॉन पर आने वाले पॉन कोल्स से परेशान है तो आज की इस वीडियो में मैं ऐसा तरीका बताओँगा जिससे आप अपने मॉबाइल फॉन पर बिना फ्लाइट मौड लगाएं आप आने वाले फ एप्रेपिकेशन आपके पास आती रहे दिजर्ली वीडियो को सुरू करते हैं अपने मुबाइल पॉन पर आने वाले फोन कोल्स को बिना मुबाइल फौन पर फलाइट मौड लगाये हुए फोन कोलों को रोकना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले अपने mobile phone पर settings app को open करें open करने के बाद इस तरह से interface खुल कराएगा interface खुलने के बाद सर्चबार पर click करें click करने के बाद यहाँ पर type करें call forwarding तो चलिए type कर लेते हैं call forwarding type करने के बाद इस तरह से option आजाएगा बहुत सारा तो आप सबसे उपर नजर आ रहे call forwarding settings वाले option पर click करें click करने के बाद इस तरह से screen पर दो number आ जाएगा अगर आपके mobile phone में दो SIM लगा होगा तो अगर एक SIM लगा होगा तो एक ही number आएगा आपका तो आप जिस number पर आने वाले phone calls को रोकना चाहते हैं उस number पर click करें click करने के बाद इस तरह से interface खुल कराएगा interface खुलने के बाद दो option नजर आएगा एक 22 का और दूसरा वीडियो का तो आप 22 वाले option पर click कर दें click करने के बाद थोड़ी देर wait करें wait करने के बाद यहाँ पर बहुत सारा option दिखाई देगा तो आप सबसे उपर नजर आ रहा है always forward वाले option पर click करें click करने के बाद यहाँ पर number डालने को बोला जाएगा तो आप यहाँ पर उस number को डाले जो उप्योग में नहीं है या फिर जो number switch off है तो चलिए उस वाले number को डाल लेते हैं तो आप अपने अनुसार डाल ले तो चलिए मैं डाल देता हूँ number डालने के बाद अब आप नीचे की ओर right side में नजर आ रहे है turn on वाले option पर click करें click करने के बाद अब यहाँ पर देशकते है call forwarding is on हो गया है option देशकते हैं अब option on हो चुका है यानि कि अब आपको आने वाला phone calls परिशान नहीं कर पाएगा अब जो करना चाहे कर सकते हैं इन सभी तरीके को इस्तिमाल करके आप भी आने वाले phone calls को रोख सकते हैं वो भी बिना flight mode लगाए सो फ्रेंड मेरी ये जानकारी कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो like, comment और share करें अगर आप हमारे इस चैनल में नए है तो subscribe करें और bell icon को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो को notification आपके पास आती रहे तब तक के लिए जैहिंद वन्दे मातरम